अस्सलामुअलैकुम। तो ये है कच्चे कीमे के chicken Kebab, बहुत ही मज़ेदार, झटपट घर पर हाजिर मसालों से बन जाते हैं और बहुत ही डिलीशियस और चटाकेदार हैं। ये देखिए कितने बढ़िया से लग रहे हैं, दिखने में तो बढ़िया है ही बट टेस्ट में भी मज़ेदार है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी, और soft भी है, साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से चलिए बनाते हैं आज की एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रेसिपी। चलिए, ये है आधा किलो चिकन का कीमा, मैंने अच्छे से पानी से धो लिया और 10-15 मिनट आधे घंटे के लिए इनफैक्ट नितारने छन्नी के ऊपर साइड पर रख दिया था। अब एक ब्लेंडर जार लीजिए, उसके अंदर है ना ये जो अभी भी मुझे हल्का हल्का है ना पानी लग रहा है इसमें, तो इसे मैं हल्का हल्का स्क्वीज़ मतलब निचोड़ लेती हूँ हाथों की मदद से। मेरे हाथ साफ हैं, हल्का हल्का निचोड़िए और आपके ये जो ब्लेंडर है इसमें डालकर बहुत अच्छा पीस लीजिए ऐसे। अब इसे एक बड़े से भगोने में या एक बड़े से पातर कहिए या बड़े से प्लेट या थाली कहिए उसमें निकाल लीजिए सारे चिकन को और इसमें डाल दीजिए दो छोटे चाय के चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। यहाँ मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज बारीक छुंदा काट के रखी है, आप चाहें तो इसका पानी निचोड़ कर फिर डालें। यहाँ एक छोटा चाय का चम्मच यानी कि तीन चार हरी मिर्चियों को मैंने कूट कर डाला है, आप बारीक काट कर भी डाल सकते हैं। दो या ढाई छोटा चाय का चम्मच नींबू का रस डाल दीजिए, मैं ढाई छोटा चाय का चम्मच डाल रही हूँ। भुना हुआ और दरदरा पीसा हुआ साबुत धनिया दो छोटे चाय के चम्मच, वैसे ये आधी वाली छोटी चाय की चम्मच है मेरे पास तो मैं चार बार डाल रही हूँ। आधा छोटा चाय का चम्मच नमक, एक छोटा चाय का चम्मच जीरा पाउडर, ये भी भुना और पिसा हुआ है, एक छोटा चाय का चम्मच चिली फ्लेक्स, आधी छोटी चाय की चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, चार टेबलस्पून बेसन डाल दीजिए और बहुत अच्छे से हाथों की मदद से ही मिक्स कर लीजिए ऐसे। खूब सारी बारीक कटी हुई कोतमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए और इसे डालकर भी मिक्स कर लीजिए। अब आप चाहें तो इसकी कबाब के शेप दे दें। अच्छा, मैं छोटे-छोटे शेप दे के बना रही हूँ, ये देखिए थोड़ा सा पोर्शन लीजिए। सबसे पहले तो हाथों को अपने तेल की मदद से ग्रीस कर लीजिए और छोटा सा पोर्शन लीजिए, बॉल बनाते जाओ और बीच में से चपटा कर दीजिए और इन्हें बना बना कर साइड पर रख दीजिए। तकरीबन ये आधा किलो चिकन के अंदर निकलते हैं बीस इक्कीस तक, you know ऐसे छोटे बनाओ तो, और बड़े बनाओगे तो कम बनेंगे बेशक। आप चाहें तो कुछ घंटों के बाद फ्राई करें, तो तब तक के लिए फ्रिज में रख दीजिए, बट मैं अभी ही फ्राई कर रही हूँ। तो सबसे पहले फ्राई पैन के अंदर तेल डाल दीजिए फास्ट आंच पर, और अच्छा तेल गर्म हो जाए फास्ट आंच पर तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर ये जो हमारे कच्चे कीमे के कबाब हैं ये सारे लगा दीजिए। अब ये बात है कि आपकी जो फ्राई पैन है जितने समाए उतने ही डालिएगा। अब एक मिनट हो जाए तो फिर पलट दीजिए, फिर पीछे के साइड भी एक मिनट पकने दीजिए। इसी तरीके से उलट पलट करते हुए टोटल साढ़े छः मिनट तक पकाएं।
जब आप साढ़े छः मिनट तक पकाएंगे, बीच में बार बार उलट पलट करते रहिएगा और चूल्हा मीडियम पर ही रखिएगा। जब साढ़े छः मिनट हो जाएंगे तो कलर भी डार्क हो जाएगा, खूबसूरत कलर आने लग जाएगा हमारी चिकन की कबाबों पर और अंदर से पक भी जाएंगे। तो जब साढ़े छः मिनट हो जाए तो इन्हें निकाल कर नितार कर एक छन्नी के ऊपर रख दीजिए, टिश्यू पेपर के ऊपर मत रखिएगा, नहीं तो थोड़े से मेरे हिसाब से थोड़े और ज़्यादा ऑयल ऑयल लगते हैं मुझे, तो मैं छन्नी के ऊपर रख देती हूँ। इसी तरीके से बैचेस में फ्राई कर लीजिए। अब इन्हें गर्मा गर्म सर्विंग डिश में निकालें और आप चाहें तो हरी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं, या फिर मैंने यहाँ है ना dahi wali hari वाली जो चटनी आती है वो बनाई है, उसके साथ मैं सर्व कर रही हूँ। वैसे इसका लिंक भी मैं आपके लिए डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल देती हूँ और हरी चटनी का भी डाल देती हूँ। वैसे और बहुत सारी मैंने रमज़ान की रेसिपीज़ मेरे चैनल पर अपलोड की है, पूरा प्लेलिस्ट है, पूरा प्लेलिस्ट आप रमज़ान का चेक कर सकते हो और आप वहाँ से बनाइएगा। और इस रेसिपी में हरी मिर्चियाँ हैं या फिर जो भी स्पाइस है अपने स्वाद अनुसार एडजस्ट कीजिएगा। ये आप देख सकते हैं कितने सुपर soft बने हैं और बहुत ही डिलीशियस बने हैं माशाल्लाह। आप बनाओगे तो एकदम खाते रह जाओगे। तो ये थी हमारे कच्चे कीमे के चिकन के बढ़िया से चटकारेदार कबाब।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर आप ये वाली रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने कमेंट्स। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।